और अब आपको बताते हैं कि आखिरी odisha के balasore में इतना बड़ा रेल हादसा हुआ कैसे, कैसे आखिर तीन ट्रेनें आपस में टकरा गई। तो जानकारी के मुताबिक सबसे पहले यशवंतपुर हावड़ा एक्सप्रेस के डिब्बों के पटरी से उतरने की खबर सामने आई और यशवंतपुर हावड़ा के डिब्बे पटरी से उतरे और उस तरफ गिरे जहां से शालीमार चेन्नई Coromandel Express को गुजरना था। Coromandel Express पश्चिम बंगाल के हावड़ा से चेन्नई के लिए रवाना हुई थी, जिसके रास्ते में यशवंतपुर हावड़ा एक्सप्रेस के डिब्बे आ गए और जैसे ही उन डिब्बों से Coromandel Express की टक्कर हुई, उसके डिब्बे पास मौजूद मालगाड़ी से जा टकराए। मतलब इस हादसे में दो यात्री ट्रेन पहले आपस में टकराई, फिर उनमें एक के डिब्बे जाकर वहां मौजूद मालगाड़ी में जा घुसे। और यह हादसा इतना भीषण था कि दोनों ट्रेनों में मौजूद करीब सवा दो सौ से ज्यादा लोगों की जान चली गई। इस भीषण टक्कर का असर दोनों ट्रेनों में मौजूद 900 से ज्यादा यात्रियों पर पड़ा, जिन्हें घायल अवस्था में अस्पताल में भर्ती करवाया गया। तो ये हम आपको बता रहे हैं कि हादसा हुआ कैसे, कैसे यहां पर तीन गाड़ियां टकराती हैं और फिर 233 यात्रियों की जान चली जाती है। तो ये आज की सबसे बड़ी तस्वीर है। odisha में बड़ा ट्रेन हादसा होता है जिसमें अब रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। लोगों को बचाने के लिए यहां पर एसडीआरएफ की टीम मौजूद है, एनडीआरएफ की टीमें मौजूद हैं। इसके अलावा यहां पर फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौजूद हैं, 200 से ज्यादा एम्बुलेंस मौजूद है। और ये तस्वीरें दिल को झकझोरने वाली है, तस्वीरें भयावह है, तस्वीरें अतीत में हुए रेल हादसों की याद भी दिलाती है। लेकिन इस साल का सबसे बड़ा रेल हादसा ग्राउंड जीरो से ये सीधी तस्वीरें News18 इंडिया पर आप देख सकते हैं। नीचे हेल्पलाइन नंबर्स भी लगातार हम चला रहे हैं, जिसमें रेलवे की तरफ से ये हेल्पलाइन नंबर्स जारी किए गए हैं। साथ ही मुआवजे का ऐलान भी किया गया है। और कल जब सबसे पहले यह हादसा होता है, आप यहाँ पर प्रत्यक्षदर्शियों को भी देख सकते हैं, वो यहाँ पर मौजूद हैं। इसमें इन लोगों के रिश्तेदार भी हैं जिनके बारे में अभी तक जानकारी नहीं मिली है, क्योंकि रेस्क्यू ऑपरेशन तो अभी भी चल रहा है, लोग अभी भी अंदर फंसे हुए हैं। 12 घंटे से ऊपर यहाँ पर राहत बचाव के काम को हो चुके हैं, 12 घंटे से ऊपर हो चुका है। जिंदगियों को बचाने की जंग जारी है कि अगर एक भी जिंदगी इन डिब्बों के अंदर है तो फिर उसको बचाया जा सके। और कैसे ये जो बेपटरी हुई हैं बोगियां, कारण क्या रहे, ये जांच होगी, ये जांच में सामने आएगा। लेकिन ऐसे हादसे दोबारा ना हो ये भी तय करना होगा, क्योंकि इसमें 233 लोगों की जान चली गई है। और ग्राउंड जीरो पर News18 इंडिया इस वक्त मौजूद है। पल पल की अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। सबसे पहले हम आपको जानकारी दे रहे हैं जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से फोन पर बात की। क्या तैयारियां यहां पर अब की गई हैं रेस्क्यू ऑपरेशन को लेकर के, किस गति से रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, हालात की जानकारी उन्होंने खुद रेल मंत्री से ली है। इसके अलावा odisha के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक कल सबसे पहले कंट्रोल रूम पहुंचते हैं और अभी जो घटनास्थल से तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, नवीन पटनायक अब से कुछ देर में हादसे वाली जगह पर पहुंचेंगे। और जो हमने odisha के मुख्य सचिव को सुना, उन्होंने कहा कि रेस्क्यू ऑपरेशन को किस गति से हम अंजाम दे सकते हैं, यानी कि कोशिश यही है इस वक्त की रेस्क्यू ऑपरेशन जल्द से जल्द पूरा हो, जो लोग अंदर फंसे हुए हैं उनको बाहर निकाला जाए।